हमारी रफ्तार देखो जब हमारे पडोसी चौक से चांद का डाइगराम बनाना सीख रहे थे हम चांद की मिट्डी चूम के लोटाए जब दुनिया मिशन मार्स पर करोणों डॉलर फूंक रही थी हम मुठी भर पैसों में मंगल घूम के लोटाए भट्तियां कितरी भी बड हम अगनी पुत्रों के बिना आग कहां से लाओगे जो क्रश्म की तरह तुम्हारी तरक्की का रथ हांके वो प्रतिभा वो दिमाग कहां से लाओगे बैचे रोग गूगल और ट्विटर खोलके पीचाई और पराग कहां से लाओगे यह सवाल है कि मुसल्मान दुनिया जो है वो क्यों उसने नहीं सोचा आज था कि हमें चान पर जाना है इस वेरी सीरियस क्वेस्टिन के सिवाए मुसल्मानों के चोड़के बागी सब चान हो जे यह एक तरह से देखा जाए कि उनको गॉच्छिलेशन पर गया है लेकिन पाहसीत है पाकिस्तान पाकिस्तानी बुझे बहुत दुख है तरह तरह यहां पर हमारी यह अलात क्यूंँ है और हमारा प्रोसी मलक इंडिया चान पर चला जाएं तो चान पर चला जाए को उसके कोई टेंशन नीवह अंदेरी जगा पर गया जहां पर कुछ भी नहीं होना पाणी भी ढूंड़ लिए उनोंने क्या चूतिया बनती है पहले पाणी भी ढूंडने वाला तीसरे ये तीसरा एटेम्ट है उन्टा पूरी दुनिया तसदीक आप नहीं मारते पिछले दो दिन में बने तगड़े वाले सकतागत को हिंदुस्तान का रिकोड़ तो आपको पता है कि भारत चान्द पह पोझे पहुज़ करें यो होrained पाकिस्तान का डॉलर भी चांद पे पोच गया है हमें फकर है इस पर एक तरह भारत ने चांद पे कदम रखके एक इतियास मनाया वही पाकिस्तान ने अपने डॉलर को 300 रुपे तक पोचा कर नया इतियास मनाया यह हमारी बहुत बड़ी अचीवमेंट अब एक डॉलर 300 रुपे तक चले जाया तो आपको पतायागी फिर आहाकारी मसता है यकीन किजिए पाकिस्तान इस वक्त उस दोर से गुजर रहा है कि आम आदमी ने हाथ खड़े कर दी हैं उसने का बस पाकिस्तान दिन बदिन कंगाली के दलदल में धस्ता चला जा रहा है पाकिस्तान की तारीख में डॉलर कभी भी इस रेट को तजावुज नहीं किया आज का जो रेट है 300 रुपे और 25 पैसे तक पहुंच चुका है यह पाकिस्तान की तारीख में पहली दफ़ा हुआ है इसके साथ अगर हम बात करें महंगाई की, इंफलेशन की, बेरोजगारी की, मुल्क में बढ़ते हुए बहरान की तो यह पाकिस्तान अपने वर्स तरीन दोर से गुज़र रहा है क्योंकि यह इसलामी जमूरिया पाकिस्तान है अगर हम बात करें बिजले की बिलो की अलेक्टिसिटी के बिल ने इस दफ़ा तो रिकॉर्ड तोड़ दिया है 15,000 कमाने वाले बंदे को 40-45,000 रुपे बिजली का बिल दिया जा रहा है मस्झिदों के अंदर से इलान किये जा रहे है कि कोई भी पाकिस्तानी अगस्त के अलेक्टिसिटी के बिल जमान नहीं करवाएगा और जो दो अगर कोई मीटर कार्टने आता है, पहले उसको मنا किया जाए और अगर वो मना नहीं होता तो मीटर काटने वाला अपने जान और माल का खुद जिम्हधार होगा मजड़ चाहे हिंदुस्तान की हो चाहे पाकिस्तान की हो वहाँ से एलान ऐसे बेतु की होता है क्या? बेली मत दो, पाकिस्तानी आर्मी का हंटर चलेगा तुम्हारी आतडियों मैंसे भी खेच के बिल निगाल लेगी यारमी एक्ते हराम जादी है तुम्हारी यारमी डाकू तो फिर भी बंदूग दिखा कर लूटता है आपको ये तो बड़े अराम से लूटते हैं नाज़ीन के जो मैं आपको मनाज़ देखा रहा हूँ ये देखिए दरा कहा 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 के मनाज़ने कहा कहा सरगोधा, हरीपुर, ये देखें लोग निकले हुए बाहर सवर तोसा, पर लोग अतजाज कर रहे हैं बिजली के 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 बिजली कि इंडिया जैसे चांद पे पहुंच गिया जाया इतने बड़े बड़े काम कर रहा है तो वो जो भारत में मुस्लमान हैं उनके लिए भी कुछ करे अच्छा और जो एलसी पे रोज ये जो गोला बारी होती है जो हमारे मुसलमान भाई शहीद होते हैं उनके लिए भी कुछ करे अच्छा नहीं है ये सब जूट बताया जाता है कि मुझे जल्म हो रहा है ये और वो रहा कुछ भी नहीं हो रहा है ये सिर्फ हमें जो है ना हमारे एक जरीया बनाया जाता है कि पाकिस्तानी लोग इंडिया के करीब ना जाए आतक कोई मुसलमान पाकिस्तान आया है कि मुझे जल्म हो रहा है मुझे जगा दे दो नहीं 1947 से लेकर अब तक हमारे ओफिशल रिकॉर्ड में एक भी मुसलिम फैमिली नहीं है जो इंडिया चोड़के आई यह जो मुदी के पालिसी है ना यह पूरी दुनिया जानती है यह नहीं के सिर्फ मैं कहा रहा हूँ क्या पालिसी है कोई जल्मी होता मेडिया से रिलेटेड है यह अंकल पुरानी बाते हैं जो हमारे जो पुराने पॉलिटीशन थे इसी बात पे वोट लेते थे लेकिन आज इंडिया इतना आगए हिंडू है, मुस्लिम है, सिक्या, हिसाई है तमाम रिलिजन के लोग वहां पर अपनी काम्याबी को सेलिब्रेट करें आप मुझे यह बता है कि वहां पे मसाज़िद शहीद करें नहीं की जाते हैं पता है, पुरी दुनिया में बाबरी मस्जिद आप हमेशा ले आते हैं बाबरी मस्जिद का जो मसला था कोट में था, कोट ने हिंडूों को भी बुलाया, मुसल्मानों आप वो देखें तो ऐसे इंडिया के अदालतें भी ऐसी हैं अपने साथ में जोड़ी हैं हमको अलग हैं वो भी उन हिंडूों की और जो मूदी की सरकार है उसकी बात ही ज्यादा मानी जाती है तो अवाम वहां की या यहां की अवाम कुछ नहीं कार सकती वो जो हुकमनान बैठे हैं या स्टैबलिश्मेंट उदर की है आज हमारा टॉपिक जो है ना तरक्की का था आप इंडिया के मुसल्मानों पे लेगे आपने चाइना के मुसल्मानों की कि भी बात की है जिनको रोजे रखने नहीं दिया जाता हमारी सरकार सोचेे की रहते हैं बड़े लोग वो होकमरान ताक्तवरโवर वह सोचे गो तो इन्शालला हम भी उनसे कम नहीं है I am not agree with your analysis हम भे भी टैलेंट हैं हमारे लोगों में भी टैलेंट इतना है कि हम चान्द पे जा सकते हैं चान्द से उपर मरीक पे भी जा सकते हैं 37 साले में कोशिश क्यों नहीं कि अगर हम जा सकते हैं इंडिया ने दो कोशिशे की तो पूरा वीडियो आप लोग में देख लिया वीडियो देख रही बाद में आपके जो विचार हो वह बहुत मैंतुपून है कमेंट शक्षन आप ही का है आप वहां के शेंच्छा हो तो पाकिस्तानियों को पहलने में कोई कमें नहीं रहनी चाहिए आप लोग अपना घ्या